Hello guys, welcome to Poonam ki Rasoi. आज हम घर में पनीर बना के तैयार करेंगे गाइस, और ये बहुत ही सॉफ्ट पनीर बनके तैयार हुआ है। और हम आपको एक दो चीज़ें ऐसी बताएंगे जिससे बहुत ही सॉफ्ट पनीर बनके तैयार होता है। तो please guys आप मेरे साथ जुड़े रहें। और गाइस अगर आपको मेरी कोई भी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप mere channel को सब्सक्राइब कर लें।
आज हम पनीर बनाएंगे और पनीर इतना सॉफ्ट बनेगा गाइस कि आपके मुंह में जाते ही घुल जाएगा। इसकी हम ट्रिक बताएंगे कि कैसे पनीर सॉफ्ट बनता है। पनीर बनाने के लिए हमने ले लिया है डेढ़ लीटर कच्चा दूध और इसको हमको पकने के लिए रख देना है। दूध जब आप पकाएं तो लो टू मीडियम फ्लेम में ही पकाएं और बीच-बीच में एक दो बार आप इसको चला दें, क्योंकि जब इसमें मलाई आ जाती है तो पनीर कम अच्छा बनता है। दूध तो हमने पकने के लिए रख दिया है और जब हम दूध फाड़ेंगे तो हमको विनेगर का यूज होगा, तो हमने ये विनेगर ले लिया है। मैं दो टेबल स्पून विनेगर एक बर्तन में डाल देती हूँ और इसी के साथ हमको दो टेबल स्पून पानी मिक्स कर लेना है। हमको विनेगर और पानी की मात्रा बराबर रखनी है और हमको कर लेना है अच्छे से मिक्स। और जब हम दूध पका लेंगे तो हम यही विनेगर डाल के दूध को फाड़ेंगे।
हमने दूध को पका लिया है और मैंने इसको चलाते हुए पकाया है, तो दूध में बिल्कुल भी मलाई नहीं है। और इसको अब हम आधा मिनट के लिए ठंडा होने देंगे।
जब तक दूध ठंडा हो रहा है मैंने एक ये बर्तन ले लिया है, ये आटा गूंदने की थाली है, थोड़ा सा आप गहरा बर्तन ही लें। एक छन्नी ले ली है और मैंने ले लिया है कपड़ा, मलमल का कपड़ा है ये। मैं इस छन्नी में इस कपड़े को ऐसे बिछा दूंगी और हमने विनेगर बना के रख ही लिया था। तो अब हम दूध को फाड़ते हैं। आप इस तरह से गाइस ज़रूर पनीर बनाइएगा और ये बहुत ही सॉफ्ट पनीर बनता है। तो हम ये एक साथ विनेगर नहीं डालेंगे, हम इसको दो से तीन बार में डालेंगे। आधा डाल देती हूँ और इसको चलाते रहेंगे हम। और आप देख सकते हैं कि आधा डालने के बाद ही ये तुरंत फट गया है। और जब हम पनीर बना रहे हैं तो जो पनीर का पानी होता है ये दूध जैसा नहीं हो, बिल्कुल पानी जैसा हो। तो इस टाइम पे हम ये थोड़ा सा और बचा था तो हम इसमें और डाल देते हैं। अब हमको बिल्कुल भी लेट नहीं करना है। जब हम पनीर इस तरह फाड़ते हैं और लेट कर देते हैं छानने में तो पनीर बहुत हार्ड हो जाता है। हमने ये छन्नी ली थी तो मैं ये पनीर इसी में डाल देती हूँ गाइस। और ये बहुत सारा पनीर बन के तैयार हुआ है क्योंकि हमने इसमें मलाई भी नहीं पड़ने दी है।
ये पनीर कितना वाइट बना है और अब हमको लेना है ठंडा पानी जिससे हम पनीर को धो लेंगे, क्योंकि हमने विनेगर डाला था इसलिए ये पनीर थोड़ा सा खट्टा होगा। एक दूसरे बर्तन में रख लिया है और एक गिलास लिया है ठंडा पानी ये पनीर के ऊपर, और पनीर को मैं अच्छे से इसमें धो दूंगी जिससे इसका जितना भी खट्टापन है गाइस सब निकल जाएगा। तो आप इसको ऐसे ही रगड़ रगड़ के अच्छे से हाथ से भी आप धो सकते हैं, स्पून से कैसे भी आप इसको अच्छे से इसका खट्टापन हम निकाल देंगे। आप चाहें तो इसमें हल्का सा गुनगुना पानी भी डाल दें, बिल्कुल ना फेंकें। वो बहुत आटा गूंथते हैं तो बहुत अच्छी पूड़ी रोटी बहुत अच्छी बनती है गाइस। जब आप चावल बनाते वॉश कर लिया है और अब हम इसको अच्छे से पनीर को मैं दबा दबा के पानी निकाल देती हूँ। जब भी आप पनीर बनाएं तो उसको किसी बर्तन के नीचे आप दबा के ना रखें, आप हमेशा पनीर को लटका के रखें, किसी चीज में हैंग कर दें। जब हम पनीर को दबा के रखते हैं पनीर हार्ड बनता है, जब हम पनीर को लटकाते हैं तो पनीर बहुत सॉफ्ट बनता है। गाइस सारा पानी निकाल दिया और अब मैं इसी तरह इसको दो घंटे के लिए हैंग कर देती हूँ।
मैंने पनीर को ऐसे लटका दिया है, नीचे रख दिए एक प्लेट, जिससे इससे एक्स्ट्रा पानी जो टपकेगा तो इस प्लेट में ही गिरेगा। तो मैं इसी तरह इसको दो घंटे तक लटका रहने दूंगी।
अभी केवल ढाई घंटे ही हुए गाइस, इससे ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है और ये पनीर बनके रेडी हो गया है। मैं आपको इसमें काट के दिखाऊंगी। और जब हम घर में पनीर बनाते हैं गाइस तो बाजार से ज़्यादा अच्छा बनता है और ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, तो आप इसको देख सकते हैं। और हम इसको रख देंगे एक बर्तन में। अगर आपने पनीर घर में बना लिया तो पनीर को आठ से दस दिन तक हम फ्रिज में रख के यूज़ कर सकते हैं। तो जब आप फ्रिज में पनीर को स्टोर करें तो पानी हमेशा पनीर के ऊपर होना चाहिए। पानी में पूरी तरह से पनीर को डुबा दें तो ये बहुत ही सॉफ्ट रहेगा और आप इसको दस से बारह दिन तक आराम से यूज कर सकते हैं। पनीर खराब नहीं होता है। बहुत इजी है पनीर बनाना। और मैंने बताया कि आप थोड़ा सा दूध को चलाते हुए पकाएं और जब पनीर को आप फाड़ लें तो बिल्कुल टाइम वेस्ट ना करें, फटाफट उसको अलग कर लें जिससे पनीर सॉफ्ट बनता है। और हमने ये पनीर बना के रेडी कर लिया है और आप मेरे साथ जुड़े रहे गाइस, इसके लिए thank you.
Guys अगर आपको मेरी कोई भी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप मेरे channel को सब्सक्राइब कर लें।